यंग का डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट स्टडी करेंगे। यंग का जो डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है उससे हमको लाइट की वेव नेचर के बारे में पता चलेगा, क्योंकि ये जो इंटरफेरेंस वाली जो फिनोमेना है ये सिर्फ और सिर्फ वेव्स के अंदर होती है। तो अगर लाइट इसको शो कर रही है, अगर लाइट इंटरफेरेंस को शो कर रही है, इसका मतलब इस एक्सपेरिमेंट से हमको क्या पता चला कि लाइट एक वेव की फॉर्म में ट्रेवल करती है। भाई लाइट को कोई देख तो सकता नहीं है वैसे कि वेव की फॉर्म में ट्रेवल कर रही है, तो आपको एक्सपेरिमेंटली ये पता लगाना होगा कि उसकी नेचर क्या है, उसकी वेव नेचर है या पार्टिकल्स की फॉर्म में जाके टकरा रही है। तो इस तरीके से ये एक्सपेरिमेंट क्या प्रूव करता है कि लाइट की नेचर क्या होती है, वेव नेचर होती है। तो Young's double slit experiment study करेंगे। क्या नाम है एक्सपेरिमेंट का? Young's double slit experiment. Double slit experiment इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें हम दो कोहेरेंट सोर्स ऑब्टेन करने के लिए दो स्लिट्स यूज़ करते हैं, है ना। और आपको मैंने बताया था कि दो तरीके से हम कोहेरेंट सोर्सेस ऑब्टेन कर सकते हैं। उसमें पहला तरीका क्या था? By the division of wave front, और दूसरा तरीका क्या था? By the division of amplitude. तो इसमें जो मेथड हम यूज़ करेंगे, जो कोहेरेंट सोर्सेज है उनको प्रोड्यूस करने के लिए, उनको हम क्या बोलेंगे? By the division of wave front. उस मेथड का नाम by the division of wave front है और उसमें हम डबल स्लिट यूज़ कर रहे हैं, इसलिए इस एक्सपेरिमेंट का नाम क्या हो गया? Young's double slit experiment. तो देखो यहाँ पे ये हमने दो स्लिट बना रखी हैं, ध्यान से समझना इसको। ये दो स्लिट्स हैं, ठीक है, और इनका नाम कुछ रख सकते हो एस वन और एस टू। और यहाँ पे एकदम इसके मिड में यहाँ पे हमने एक लाइट का सोर्स रखा हुआ है, ये लाइट का कोई बड़ा सोर्स है, ठीक है। और यहाँ से इस तरीके से वेव फ्रंट एमिट होगा, ये वेव फ्रंट आगे जाके इंसिडेंट होगा इन स्लिट्स के ऊपर। ये जैसे वेव फ्रंट यहाँ पे जाके इंसिडेंट हुआ, तो जो इस वेव फ्रंट के जो पॉइंट्स इन स्लिट्स, स्लिट्स के सामने हैं, है ना, उनसे सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट होंगी और बाकी का पोर्शन इस कार्डबोर्ड से ब्लॉक हो जाएगा। मतलब इसमें से, मतलब कार्डबोर्ड से सिर्फ इन दो पॉइंट से लाइट बाहर निकलेगी। तो ये दो पॉइंट क्या हो गए? कोहेरेंट सोर्सेज हो गए। यहाँ पे सपोज करो हमने स्क्रीन को रखा हुआ है और स्क्रीन के ऊपर हम ऑब्जर्व करेंगे कि कैसा पैटर्न हमको दिखाई देगा। तो ये दो स्लिट्स है यहाँ पे, एस वन और एस टू, और यहाँ पे जो भी वेव फ्रंट इंसिडेंट होगा उस वेव फ्रंट के ये दो जो पॉइंट्स होंगे एस वन और एस टू के ऊपर जो दो पॉइंट्स हैं, ये लाइट वेव्स एमिट करेंगे, सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट करेंगे और दो कोहेरेंट सोर्सेज की तरह बिहेव करेंगे, ठीक है। अब ये स्क्रीन का सेंटर हो गया यहाँ पे। अब यहाँ से जो सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट होंगी वो किस तरीके से एमिट होंगी, तो देखो कोई भी वेव हो उसके ऊपर दो पॉइंट्स होते हैं। हमको पता है कि जो टॉप मोस्ट पॉइंट है उनको तो हम क्या बोलते हैं, इनको क्रस्ट बोलते हैं, और जो लोअर मोस्ट पॉइंट है इनको हम क्या बोलते हैं, इनको ट्रफ बोला जाता है। ठीक है, यानी कि अगर मैं किसी भी सोर्स के चारों तरफ सिर्फ क्रस्ट वाले पॉइंट्स को मिलाता हूँ तो मुझे एक वेव फ्रंट मिलेगा ऐसा स्फेरिकल वेव फ्रंट। और उसके बाद में मैं अगर ट्रफ वाले पॉइंट्स को मिलाता हूँ, सोर्स से इक्वल डिस्टेंस पे जितने भी ट्रफ हैं उनको मिलाता हूँ, तो भी मुझे एक वेव फ्रंट मिलेगा, उसको मैं डॉटेड लाइन से शो कर रहा हूँ। फिर वापस से क्रस्ट आएगा, मतलब हर एक जो क्रस्ट है उसके बाद में ट्रफ होता है, ट्रफ के बाद में क्रस्ट होता है, तो अगले वाले जो क्रस्ट है उनको मिलाने से वापस से एक स्फेरिकल वेव फ्रंट बनेगा, फिर वापस से एक ट्रफ आएगा और ट्रफ वाले पॉइंट्स को मिलाने से वापस से एक स्फेरिकल वेव फ्रंट बनेगा। ये जो डॉटेड लाइन है ये क्या शो कर रही है, ट्रफ वाले पॉइंट्स को मिलाने से बनने वाले वेव फ्रंट को। और ये जो सॉलिड लाइन मैंने ड्रॉ करी है ये किसको रिप्रेजेंट करेगी, ये क्रस्ट वाले पॉइंट्स को मिलाने से बनने वाले वेव फ्रंट को रिप्रेजेंट करेगी। तो यहाँ पे डायग्राम के अंदर मैं इन दोनों को रिप्रेजेंट करूँगा और हम ये आइडेंटिफाई करेंगे कि कहाँ पे एक जो सोर्स है, एक एस वन स्लिट है सपोज करो, इससे जो सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट हो रही हैं और एस टू स्लिट से जो सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट हो रही हैं, ये जब आपस में सुपरइम्पोज होंगी तो कहाँ पे क्रस्ट से क्रस्ट मिलेगा, कहाँ पे ट्रफ से ट्रफ मिलेगा, कहाँ पे एक का क्रस्ट दूसरे के ट्रफ से मिलेगा। इस टाइप की चीज़ें अपन को स्टडी करनी है। तो जो स्लिट एस वन है इसकी सेकेंडरी वेवलेट्स को मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, है ना, और अभी मैं सिर्फ सॉलिड लाइनें ड्रॉ करूंगा, इसका मतलब मैं क्रस्ट वाले पॉइंट्स को मिलाने से बनने वाले वेव फ्रंट को ड्रॉ कर रहा हूँ। इनके बीच बीच में क्या आएंगे, ट्रफ वाले पॉइंट्स को मिलाने से बनने वाले वेव फ्रंट भी आएंगे, लेकिन अभी मैं सिर्फ कौन से वाले वेव फ्रंट को ड्रॉ कर रहा हूँ, जो क्रस्ट वाले पॉइंट्स को मिलाने से बनेंगे। ठीक है, ये डायग्राम थोड़ा प्रॉपर होना चाहिए, तो इसके लिए कंपास वगैरह यूज़ करना है प्रॉपर, तभी सही चीज़ें सही जगह पे आपको दिखाई देंगी इस डायग्राम के अंदर। नहीं तो क्या होगा, डायग्राम टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा तो फिर पॉइंट्स सही नहीं मिलेंगे। तो ये तो मैं फ्री हैंड बना रहा हूँ तो हो सकता है थोड़ा बहुत टेढ़ा मेढ़ा हो, लेकिन आपको कंपास यूज़ करना है और इक्वल इनके बीच में डिस्टेंस रखनी है। फिर जैसे यहाँ पे एक आप आर्क ड्रॉ करोगे उतनी साइज़ का एक आर्क यहाँ पे भी ड्रॉ करना है, क्योंकि इन दोनों स्लिट से जो सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट होंगी वो इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर रही होंगी। अगर ये वाली सेकेंडरी वेवलेट यहाँ पे पहुँच गई तो उतने टाइम में यहाँ से भी एक सेकेंडरी वेवलेट चलेगी और वो भी इतना ही डिस्टेंस कवर कर चुकी होगी, तो उसको भी ड्रॉ कर लेते हैं। अब मैं ये जो सेकेंड सोर्स है इससे एमिट होने वाले जो एमिट होने वाले जो सेकेंडरी वेवलेट्स हैं उनको ड्रॉ कर रहा हूँ। ठीक है, तो ये देखो इतनी साइज़ का आर्क अपन को यहाँ पर ड्रॉ करना है। ये डायग्राम थोड़ा प्रॉपर होना चाहिए तभी सही जगह सही चीज़ें आपको ऑब्जर्व होती है, नहीं तो क्या होगा कि फिर ये पॉइंट सही आपको जगह पर नहीं मिलेंगे, इनकी लोकेशन थोड़ा बहुत टेढ़ी मेढ़ी हो जाएगी।
ठीक है, तो ये क्या है, ये सेकंड सोर्स से एमिट होने वाले वेव फ्रंट है। और ये वेव फ्रंट कौन से वाले पॉइंट्स को मिलाने से बने, क्रस्ट वाले पॉइंट्स को। ट्रफ वाले पॉइंट्स को अभी मैंने रिप्रेजेंट यहाँ पे किया नहीं है, उनको बाद में अपन ड्रॉ करेंगे। तो ये हो गया, ठीक है। अब आप एक चीज़ ऑब्जर्व करो कि इस डायग्राम के अंदर दोनों जो सोर्स हैं एस वन और एस टू, इनसे जो सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट होंगी, ऐसे कौन से पॉइंट्स हैं जहाँ पे दोनों सेकेंडरी वेवलेट्स के क्रस्ट से क्रस्ट सुपरइम्पोज होंगे, जहाँ पे दोनों जो सोर्स हैं उनसे जो सेकेंडरी वेवलेट्स एमिट होंगी उनके क्रस्ट से क्रस्ट मिलेंगे। देखो क्रस्ट से क्रस्ट मिलता है तो आपको पता है कि जैसे ये एक वेव है और इसके साथ में दूसरी वेव का अगर क्रस्ट मिल रहा है, ठीक है, और दोनों की फ्रीक्वेंसी अगर सेम है, वेवलेंथ अगर सेम है, तो आप क्या देखोगे कि अगर क्रस्ट से क्रस्ट मिला तो इसका मतलब ट्रफ से ट्रफ भी मिलेगा, क्रस्ट से क्रस्ट आगे मिलते ही रहेंगे। और इसका मतलब ये है कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन। और कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन में क्या होगा, इंटेंसिटी आपको ज़्यादा दिखाई देती है। तो वैसे यहाँ पे अपन ये चीज़ फाइंड करेंगे। आप क्या देख रहे हो कि ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट देखो, जो पहला सोर्स है उसका भी क्रस्ट होगा यहाँ पे और सेकंड सोर्स का भी क्रस्ट होगा, दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं। मतलब ये वो पॉइंट है जहाँ पे दोनों सोर्सेज से एमिट होने वाली सेकेंडरी वेवलेट्स के क्रस्ट और क्रस्ट सुपरइम्पोज हो रहे हैं। और अगर क्रस्ट और क्रस्ट सुपरइम्पोज होते हैं तो कौन सा सुपरपोजिशन होगा, कंस्ट्रक्टिव। और कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन होगा तो ब्राइटनेस मिलेगी आपको, ज़्यादा चमक मिलेगी। तो इन पॉइंट्स के ऊपर आपको जिस आपको ज़्यादा ब्राइटनेस मिलती है। तो ये वाला पॉइंट हो गया, ये वाला पॉइंट हो गया, ये वाला पॉइंट हो गया, इस तरीके से। और ये पॉइंट आगे बढ़ते जाएंगे और इस तरीके से स्क्रीन के ऊपर जब अगला जो आप वेव फ्रंट ऐसे सेकेंडरी वेवलेट्स आप ड्रॉ करोगे तो ऐसे ही एक पॉइंट स्क्रीन के ऊपर आएगा। तो स्क्रीन का जो सेंटर पॉइंट है वो आपको एकदम ब्राइट दिखेगा। तो हम बोलेंगे कि यहाँ पे सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज बन रही है। सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज का मतलब है जीरो नंबर की ब्राइट फ्रिंज यहाँ पे बनेगी। यहाँ पे सेंटर ब्राइट दिखेगा। रीजन समझ में आया क्या? क्योंकि यहाँ पे कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन हो रहा है और कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन की वजह से सेंटर आपको क्या दिखेगा, ब्राइट दिखेगा। फिर और पॉइंट फाइंड करेंगे ऐसे ही। देखो एक पॉइंट ये रहा ऐसा, एक पॉइंट ये रहा, ये पॉइंट, ये एक ही लाइन में आएंगे। वैसे अगर आप देखोगे ना तो ये एक ही लाइन में आते हैं सारे पॉइंट्स। और यहाँ पे आपको ऐसे ही आगे बढ़ता बढ़ता जब ये सेकेंडरी वेवलेट्स आपस में सुप्रीम जो सुप्रीम सुपरइम्पोज होती होती यहाँ पे पहुंचेंगी तो उस टाइम पे अगेन आपको यहाँ पे ब्राइटनेस दिखेगी। और जो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है उसके बाद में जो ब्राइट फ्रिंज बनेगी उसको अपन फर्स्ट नंबर की ब्राइट फ्रिंज बोलेंगे। फर्स्ट नंबर की ब्राइट फ्रिंज मिली। ऐसा ही ऊपर भी बनेगा पैटर्न, जैसे ये वाले पॉइंट्स हैं इनको मिला दो तो ये पॉइंट्स एक लाइन में आएंगे और इन सारे पॉइंट्स को मिलाने से स्क्रीन के ऊपर आपको एक ऐसा पॉइंट मिलेगा जहाँ पे ब्राइटनेस रहेगी और उस ब्राइटनेस, उस ब्राइट जगह को अपन बोलेंगे ब्राइट फ्रिंज। और कौन से नंबर की, फर्स्ट। जैसे ये सेंट्रल फ्रिंज है इसका नंबर जीरो है तो इसके बाद में कौन सा आएगा, फर्स्ट आएगा, फिर सेकंड आएगा, थर्ड आएगा, इस तरीके से आएगा। और भी पॉइंट्स मिलेंगे आपको, जैसे देखो ये वाला पॉइंट है, है ना। ये वाला पॉइंट हो गया, ये वाला पॉइंट हो गया, थोड़े टेढ़े मेढ़ हो गई है वैसे, लेकिन ये एक लाइन में आते हैं और अगर एक लाइन में आएंगे तो स्क्रीन के ऊपर वापस से आपको नीचे आपको सेकंड ब्राइट फ्रिंज दिखेगी। ऐसा ही ऊपर होगा, ये वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, और इन सारे पॉइंट्स को मिलाओगे तो अगेन स्क्रीन के ऊपर ऊपर आपको एक सेकंड ब्राइट फ्रिंज दिखेगी। तो आपको क्या दिखाई दे रहा है कि सेंटर ब्राइट है और उसके बाद में आपको अगेन एक ब्राइट फ्रिंज दिखाई देगी बाद में, और फिर अगली ब्राइट फ्रिंज होगी, लेकिन इनके बीच बीच में डार्कनेस भी रहेगी। भाई आप तभी तो दो ब्राइटनेस में आप डिफ्रेंशिएट कर पाओगे, यहाँ पे ब्राइटनेस है, यहाँ पे ब्राइटनेस है, और आप इनमें डिफ्रेंशिएट कब कर सकते हो जब बीच में क्या हो, डार्कनेस, कि ये पहली ब्राइटनेस है, ये दूसरी ब्राइटनेस है, ऐसे। तो ये कौन सी फ्रिंज बनी यहाँ पे, सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज, और उसके बाद में क्या बननी चाहिए यहाँ पे, डार्क फ्रिंज। डार्क फ्रिंज का मतलब है यहाँ पे आपको डार्कनेस दिखेगी, स्क्रीन के ऊपर थोड़ा सा ऐसे डार्क रहेगा वहाँ पे। तो डार्कनेस का रीज़न क्या है, तो अब मैं यहाँ पे जो फर्स्ट सोर्स है उससे एमिट होने वाले उन वेव फ्रंट्स को ड्रॉ कर रहा हूँ जो ट्रफ वाले पॉइंट्स को मिलाने से बने, है ना। और वो कहाँ पे होंगे, वो इनके बीच बीच में आएंगे। जैसे मैं उनको ड्रॉ कर लेता हूँ, तो जो पहला सोर्स है इससे एमिट होने वाले उन सेकेंडरी उन सेकेंडरी वेवलेट्स को हम ड्रॉ कर रहे हैं जो ट्रफ वाले पॉइंट्स को मिलाने से बनी, और उनको हम कैसे ड्रॉ करते हैं, डॉटेड लाइन से। तो ये डॉटेड लाइन मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, दो जो क्रस्ट वाले पॉइंट्स हैं उनको मिलाने से जो वेवफ्रंट बनते हैं उनके बीच में हमेशा एक ऐसा वेवफ्रंट होगा जो ट्रफ वाले पॉइंट्स को मिलाने से बनेगा। तो ये अल्टरनेट बनेंगे, जैसे वहाँ पे डायग्राम में बताया था ना कि हर एक क्रस्ट के बाद में एक ट्रफ होता है और ट्रफ के बाद में वापस एक क्रस्ट आएगा। तो ये इस तरीके का डायग्राम बनेगा। समझ में आया ये डायग्राम? अब यहाँ पे आपको वो वाले पॉइंट्स फाइंड करने हैं जहाँ पे एक सोर्स के तो क्या होने चाहिए, क्रस्ट, और दूसरे सोर्स के होने चाहिए ट्रफ। वो वाले पॉइंट्स आपस में इंटरसेक्ट करेंगे। तो अगर ऐसा हो किसी जगह पे कि एक सोर्स का तो क्या हो, क्रस्ट, जैसे ये पहली वेव है और दूसरी वेव का जो ट्रफ है वो इसके साथ सुपरइम्पोज हो रहा है। पहली वेव का तो ये तो हो गया क्रस्ट और दूसरी वेव का ये क्या है, ट्रफ है, और ये कौन सा सुपरपोजिशन हो रहा है यहाँ पे, डिस्ट्रक्टिव। जब भी एक वेव का क्रस्ट दूसरी वेव के ट्रफ के साथ सुपरइम्पोज होगा, आपस में ऐड होगा, तो हमेशा डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन होगा और उस कंडीशन में इंटेंसिटी आपको क्या मिलेगी, मिनिमम। तो यहाँ पे अब हमें डायग्राम में वो वाले पॉइंट्स फाइंड करने हैं जहाँ पे एक वेव का क्रस्ट और दूसरे वेव का ट्रफ आपस में सुपरइम्पोज हो। डॉटेड लाइन है क्योंकि यहाँ पे ट्रफ को रिप्रेजेंट कर रही है, और यानी पहले सोर्स के जो ट्रफ है उनको मैंने रिप्रेजेंट कर दिया ये डॉटेड लाइनों से, और दूसरा जो सोर्स है उसके आपको क्या देखने हैं, उनके उसके क्रस्ट देखने हैं, और ये फाइंड करना है कि कौन-कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ पे डॉटेड लाइनें और येलो कलर की लाइनें जो कि दूसरे सोर्स से एमिट होने वाले सेकेंडरी वेवलेट्स हैं, तो ये आपस में इंटरसेक्ट कर रही है। तो वैसे वो पॉइंट इनके बीच बीच में आएंगे, देखना।
जैसे ये वाला पॉइंट देखो, यहाँ पे डॉटेड लाइन है और येलो कलर की लाइन है, ये इंटरसेक्ट कर रही है, तो यहाँ पे इंटेंसिटी क्या होगी, कैंसिल होगी, क्रॉस बना दिया मैंने। फिर ये वाला पॉइंट होगा, यहाँ पे भी इंटेंसिटी कैंसिल, यहाँ पे भी कैंसिल, यहाँ पे भी कैंसिल, ये पॉइंट्स भी एक लाइन पे ही आएंगे और इस तरीके से मतलब कि आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, डार्कनेस मिलेगी। तो इसको फर्स्ट नंबर की डार्कनेस यानी फर्स्ट नंबर की डार्क फ्रिंज बोलेंगे अपन। देखो ब्राइट फ्रिंज तो जीरो नंबर की भी होती है जो सेंटर पे बनती है, उसके अलावा जितनी भी ब्राइट फ्रिंजेज होंगी सब क्या होंगी, सब, आ, सब अल्टरनेट होंगी, है ना। फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर ऐसे अपना नाम रखेंगे। लेकिन जो डार्क फ्रिंजेस हैं, डार्क फ्रिंजेस कहाँ से स्टार्ट होंगी, वन नंबर से स्टार्ट होगी, इसका जीरो नंबर नहीं होता। ऐसे ही आपको एक डार्क फ्रिंज ऊपर भी मिलेगी। जैसे ये वाला पॉइंट है, इसको देखो, यहाँ पे डॉटेड लाइन और ये जो सॉलिड लाइन है ये इंटरसेक्ट कर रही है, मतलब एक वेव का क्रस्ट और दूसरे वेव का ट्रफ आपस में सुपरइम्पोज हो रहे हैं। यहाँ पे भी कैंसिल, यहाँ पे भी कैंसिल, क्योंकि डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन होगा ये, और डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन के केस में आपको क्या मिलता है, डार्कनेस। सेंटर पे जो फ्रिंज बनेगी उसको सेंट्रल फ्रिंज बोला, उसके बाद में दोनों साइड में फर्स्ट नंबर की डार्क फ्रिंज आएगी। जैसा पैटर्न ऊपर बनता है ना वैसा वैसा एग्जैक्टली नीचे भी बनेगा। डायग्राम में सिमेट्री आप देख रहे हो कि जैसा ऊपर बन, बनेगा वैसा वैसा नीचे भी बनना चाहिए। और ये फ्रिंजेस अल्टरनेट होती हैं, जैसे ब्राइट फ्रिंज के बाद में डार्क फ्रिंज आएगी, डार्क फ्रिंज के बाद में ब्राइट, फिर वापस डार्क, फिर वापस ब्राइट, इस तरीके से चलेगा। अब आप इसके बाद में बताओ कि ब्राइट फ्रिंज के बाद में क्या आना चाहिए, डार्क फ्रिंज आनी चाहिए। तो ये वाले पॉइंट्स को देखो, इन सारे पॉइंट्स को आप मिलाओगे, क्योंकि ये यहाँ पे इंटेंसिटी कैंसिल हो रही है, डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन हो रहा है, तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगी, सेकेंड नंबर की डार्क फ्रिंज मिलेगी। और इसी तरीके से नीचे बन जाएगा ये पैटर्न। ये देखो, ये, ये वाले पॉइंट्स मिले आपको, इन सारे पॉइंट्स को मिला दो तो ये क्या बना, सेकंड नंबर की डार्क फ्रिंज। फिर यहाँ पे नीचे ब्राइट फ्रिंज थी सेकंड नंबर की, ऊपर भी ऐसे था ना ब्राइट फ्रिंज सेकंड नंबर की, तो इस तरीके से ये फ्रिंजेस बनेंगे। तो ये जो पैटर्न है इसको हम क्या बोलते हैं, इंटरफेरेंस पैटर्न। तो यंग ने एक्सपेरिमेंटली इस चीज़ को ऑब्जर्व किया। उसने क्या किया, दो कोहेरेंट सोर्सेज वहाँ पे रखे, मतलब दो स्लिट्स बना दी, और उससे जो लाइट वेव्स एमिट हो रही थी उनको स्क्रीन के ऊपर देखा, तो स्क्रीन के ऊपर उसको ये वाला पैटर्न दिखाई दिया, ब्राइटनेस डार्कनेस ब्राइटनेस डार्कनेस। तो वो इससे ये कंक्लूजन निकाल पाया कि जो लाइट है वो वेव की फॉर्म में ट्रेवल करती है, क्योंकि ये जो नेचर होती है ना इंटरफेयर करने की, आपस में इंटरफेरेंस करके ऐड होने की या मतलब एक दूसरे को कैंसिल करने की, ये वेव्स की प्रॉपर्टी है। ठीक है, तो इससे हम कंक्लूजन क्या निकाल पाए कि जो लाइट है वो किसकी फॉर्म में ट्रेवल करती है, वेव की फॉर्म में ट्रेवल करती है, और वेव्स आपस में इंटरफेरेंस भी करती है। इंटरफेरेंस करने की वजह से स्क्रीन के ऊपर आपको कहीं पे ब्राइटनेस और कहीं पे डार्कनेस दिखाई देती है। तो ये इसका कंक्लूजन था। ठीक है, एक्सपेरिमेंट से हमको दो तीन चीज़ें और सीखनी है।
हम इसी के बेसिस पे थोड़ी कैलकुलेशन करेंगे और फाइंड करेंगे कि कहाँ पे आपको ब्राइट फ्रिंजेस मिलेंगी स्क्रीन के ऊपर, उनकी पोजीशन क्या होगी और उनकी विड्थ क्या होगी, मतलब कितनी कितनी विड्थ की ये ब्राइट फ्रिंजेस या डार्क फ्रिंजेस आपको दिखाई देती है, ये हमको कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो एक चीज़ देख के बताओ कि जो ऑब्जर्वेशन है ना यहाँ से जो अपन निकालेंगे वो क्या है। पहली चीज़ हमने देखी कि जो स्क्रीन का सेंटर है वो हमेशा क्या होता है, ब्राइट होता है। स्क्रीन का सेंटर ये वाला पॉइंट है, सोर्स के एकदम सामने ये वाला पॉइंट, ये क्या होगा स्क्रीन का सेंटर, और यहाँ पे हमेशा क्या रहेगी, ब्राइटनेस रहेगी, जिसको हम बोलेंगे सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज या जीरो नंबर की ब्राइट फ्रिंज। पहली चीज़ तो ये याद रखनी है। फिर जितनी भी फ्रिंजेस बनेंगी सब अल्टरनेट बनती हैं, मतलब ब्राइट के बाद में डार्क आएगी, डार्क के बाद में ब्राइट आएगी, ये कम, ये कंपलसरी है, ये हमेशा ऐसा होगा। और दूसरी चीज़ हमको ये समझ में आई कि जितनी भी फ्रिंजेस हैं उनके बीच की डिस्टेंस फिक्स है, ये चेंज नहीं हो रही कि यहाँ पे ये कम विड्थ की बन रही है, मतलब ये कम डिस्टेंस पे बन रही है फिर आगे डिस्टेंस बढ़ जाएगी। ये तो क्या डायग्राम थोड़ा सा प्रॉपर नहीं बना इसलिए थोड़ा दूर दूर आपको दिखाई दे रही है, बाकी एग्जैक्टली पास पास ही बनती है, मतलब इक्वल डिस्टेंस पे बनती है। जैसे यहाँ पे ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस आप देख रहे हो ये ऑलमोस्ट इक्वल है, तो उसी तरीके से आगे भी इक्वल डिस्टेंस पे बनेंगी। इसका मतलब जितनी भी फ्रिंजेज हैं उनकी जो विड्थ होती है एक तरह से वो बराबर होती है। अच्छा, विड्थ किसको बोला गया है, तो दो ब्राइट फ्रिंज के बीच में जो डिस्टेंस होती है उसको हम डार्क फ्रिंज की विड्थ बोलते हैं, क्योंकि दो ब्राइट फ्रिंजेस के बीच में क्या होगा, हमेशा एक डार्क फ्रिंज होगी। जैसे जीरो नंबर की ब्राइट फ्रिंज और फर्स्ट नंबर की ब्राइट फ्रिंज, इनके बीच का ये जो टोटल डिस्टेंस है इसको हम क्या बोलेंगे, width of the dark fringe, क्योंकि इन दोनों ब्राइट फ्रिंजेस के बीच में क्या है, एक डार्क फ्रिंज है। और इसी तरीके से दो डार्क फ्रिंजेस के बीच में, जैसे ये दो डार्क फ्रिंजेस है इनके बीच में ये जो डिस्टेंस होती है ये किस क्या बोली जाती है, width of the bright fringe. कोई भी दो कंटिन्यूस डार्क फ्रिंज ले सकते हो, कोई भी दो कंटिन्यूस ब्राइट फ्रिंज ले सकते हो, उनके बीच के डिस्टेंस को कैलकुलेट कर सकते हो, वो इक्वल आती है। और दो ब्राइट फ्रिंजेस के बीच के डिस्टेंस को हम हमेशा डार्क फ्रिंज की विड्थ बोलेंगे, और दो डार्क फ्रिंजेस के बीच की डिस्टेंस को हम एक ब्राइट फ्रिंज की विड्थ बोलेंगे। तो जब भी विड्थ कैलकुलेट करनी होगी ना कि फ्रिंजेस कितनी कितनी वाइड बनेंगी, कितनी विड्थ की होंगी, तो उसमें आपको यही फॉर्मूला यूज़ करना है कि दो कंटिन्यूस ब्राइट या डार्क फ्रिंजेस के बीच के डिस्टेंस को हम कैलकुलेट कर लेंगे, वही क्या होगी, width of the dark fringe या ब्राइट फ्रिंज। इस तरीके से कैलकुलेट करना है। तो डायग्राम से इतनी चीज़ें सीखनी है अपन को, ठीक है, इसलिए ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है।